गाईज में हूँ आपका दोस्त विवेक और आप देख रहे हैं BBN Media Network दोस्तों आज के इस वीडियो में KGF Chapter 2 OTT पर कब रिलेज होगा और कहां रिलेज होगा वो हम आज इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं दोस्तों अगर इस फिल्म की अगर कलेक्शन्स की बात कर ले जाए तो कई सारे फिल्मों का इस फिल्म में Box Office कलेक्शन्स रिकॉर्ड तोड़ दिया है हिंदी वर्जन में तो अब तक की सबसे हायर ओपनिंग करने वाला ये फिल्म बन दिया है दो दिनों में 100 करोर का अकरा पार कर इतिहास रज़ दिया है यूएस की Box Office पर बड़े रिकॉर्ड को ब्रेक किया है मलेशिया की धरती पर टॉप वन में आकर एक बड़ा इतिहास तरज किया है दोस्तों मैं सजेस्ट करूँगा कि आप इस फिल्म को Box Office Cinema घर के अंदर ही जाके देखें क्योंकि जो Experience आपको Cinema घर के अंदर लगेगा देख़े भी वो कभी भी आपको OTT या Mobile पर नहीं देखने को मिलेगा विकाउज इस फिल्म में जिस तरीके से फिल्म को Create किया गया है जिस तरीके से इसको डॉलवी साउंड में Release किया गया है अप Cinema घर के अंदर जो Experience फिल कर सकते हो वो Mobile पर या OTT पर आपको उतना फिल नहीं होगा इसलिए मैं Recommend करूँगा कि अभी फिल्म Box Office पर चली रही है Cinema घर के चली रही है क्योंकि दो ही दिन हुआ है तो आप Definitely Cinema घर के अंदर ही इस Movie को देखें बट बहुत सारे हमें Questions पूछे गए आपके तरफ से कि इस Movie को OTT पर कब Release किया जाएगा कहां Release किया जाएगा तो आज इस वीडियो में वही हम आपको जनकारी देने आया है दोस्तों बता दे कि इस फिल्म की जो OTT राइट्स है वो Amazon Prime के पास है वहीं TV राइट्स जो है G Network और Sony वालों के पास है तो कभी भी TV पर दिखाया जाएगा तो Sony TV या फिर G Network पर ही आपको दिखने को मिलेगा कभ रिली जोगा इसका अभी भी कोई भी Official Announcement नहीं है क्योंकि अभी फिल्म बॉक्स ओफिस पर ही चल लई है लेकिन अगर OTT की बात कर ली जाए Amazon Prime पर आपको कभ देखने को मिलेगा तो बहुत ज़्यादा चांस है कि आपको जो है में के आखरी मन्त में या फिर June में आपको डेफिनेटली जो है ये OTT पर देखने को मिल जाएगा Amazon Prime पर किन दोस्तों मैं सजेस्ट करूँगा कि आप इसे सिनेमा घर के अंदर देखें क्योंकि जो फिल आपको सिनेमा घर के अंदर लगेगा वो कभी भी मोबाइल या OTT पर नहीं लगेगा फिर भी बता दे रहा हूं कि ये जो है आपको जून के महीने में जो है OTT पर देखने को मिल जाएगा Amazon Prime पर